और सलिया आगे पढ़ेंगे और सबसे पहले बुलिटन में बात करेंगे ड्राइवर्स की हर्ताल के हम बात करते हैं आज दूसरा दन है जारी हर्ताल और हिट अंड रण केस के नए कानून के विरोध में ये हर्ताल आगे भी जारी रने के चेताफ़ी उनके द्वारा दी गई तुशतीस गड़ में भी बस और ट्रेकों के भई ये थम चुके हैं हरताल के वरे से दूसरी चीजों पर भी इसका असर पड़ेगा पैटोल डीजल आपूरती प्रभावित हो सकती है बसों के नहीं चलने से यात्री परिशान हो रही है सबजियों की आवक में दिक्कत होगी दूद की आवक में दिक्कत होगी रोज मर्रा की सामान की आवक में दिक्कत हो सकती है अगर यूँ ही ड्राइवर्स के हरताल चलती रही बसों के पर यह थम चुके हैं यात्रियों को परिशानी हो रही है ट्रक भी नहीं चल रहे हैं जिससे सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में काफी परिशानी का सामना करना पर सकता है और अगर यूँ ही हालात रहे तो बहुत चल पैट्रोल पंबी सूख जाएंगे एक और ड्राइवर्स की हरताल जारी है तो दूसरी और सरकार ने भी कम और कसली है पैट्रोल डीजल की पूर्थी को लेकर सरकार गंवीर है मुक्यमंत्री के नर्देश पर सभी कलेक्टरों को आदेश भी जारी कर दिये गए हैं कि पैट्रोल डीजल और ल्पीजी की आपूर्दी जल्द से जल्द बहाल हो पेट्रोल डीजल एलपीजी वाहनों के सुचारू संचालन के लिए पुलस बलतैनात करने के निर्देश भी दिये गए हैं दूसरा दन है और दूसरे दन भी हर्टाल ड्राइवर्स के द्वारा जारी है और कहीं न कहीं ये जो रोजमरा की चीजें हैं वो प्रभावत होती हुए नजर आएगा आम जनता पर इसका सीधा प्रभाव पढ़ता नजर आएगा अपनी मांग पर आड़े हुए हैं नए कानून को वापस लेने की मांग इनके द्वारा की जा रही है पर सरकार भी इस पूरे मामले में एक्शन में दिख रही है गंभीर दिख रही है और सबी तरह की विवस्था हैं सरकार के द्वारा की जा रही है हरताल का असर ऐसा खासा असर नहीं दिखेगा ये भी सरकार के और से कहा गया है कि किसी भी तरह की परेशानी आम लोगें को नहीं पर साफ़त और से कहीं नहीं परेशानी होना शूरू हो चुकिया यात्री तो परेशान हो यह रहे और साथ जो रोजमरा की चीजें बेसिक नैसेस्टी है उस पर डारेक्ट असर हमें देखने को बने चल्दी अधिक जानकारी के लिए सीधे हम रुक कर लेंगे क्या कुछ आलाथ हर्थाल को लेकर सीधे रायपूर का रुक करेंगे से करें लोगों की मौच फ़ोतीय है वो कम हो सके लेकिन साथ ड्राइवर्स इस उसे कानून को तहीए और यहींले है कि पूर busted पेद है प्रभावित होती है तो इसके लिए इसके लिए प्रभावित होता है तो इस पर कारवाई की जाएगी इसके साथ ही डिपो से निकलने वाली आने जाने वाली गाड़ियों को रोकने पर जो ड्रावर्स ने उन पर कारवाई की जाएगी इसके साथ ही इसके लिए खास इंतिजाम भी किया गया है इसके लिए राजे से विभाग की जो है ड्यूटी लगाई गई है और सभी टोल नाकों पर एक जरूरी इंतिजाम जो है वो किया गया है इसके साथ ही पेट्रोल डिजल की सप्लाई जो है प्रभावित ना हो इसके जनता पर पढ़ रहा है जी ठीक वाके इसका खासा असर आम जनता पर ही पढ़ेगा यात्रियों पर पढ़ेगा हाला कि देखने वाली बात होगी कि इसमें किस तरह फैसला लेती है याँ सरकार इस पर